Good morning students, Hare Krishna, today is our English subject period, so take out your Literacy Skill Book and show the page number 134. आज हमारा English subject का period है, तो आप अपने Literacy Skill Book में page number 134 निकालिए. हमने हमारी previous class में he or she का use पड़ा था, कि he or she का use कहां होता है और it का use पड़ा था, ओके? आज हम उनका revision करेंगे, he का use मैंने आपको पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ, he का use हम boy और man के लिए करते हैं, और she का use हम women और girl के लिए करते हैं, ओके? Look at each picture, color the box with she or he, आपको ये pictures देखनी है, और हर picture के नीचे box में he or she दे रखा है, तो आपको picture के according, he या she में, he या she बाले box में color फिल करना है, ओके? First, कौन है ये? Yes, man. Man के लिए हम किसका use करते हैं, he या she का? Yes, he का. तो हम इस box में color करेंगे. Now, next. Yes, she is a woman. वह एक ओरत है. Woman, woman के लिए हमने she का use किया है. She का use होता है woman के लिए, तो हम इस box में color करेंगे. Now, next. Yes, girl है ये. कौन है girl? Girl के लिए, हम? किसका use करते हैं? Yes, she का. So, we will fill color in this box. She. He कौन है? Yes, he is a boy. ये एक लड़का है. और लड़की के लिए हम he का use करते हैं. So, we will fill color in this box. Show the page number 135. Look at picture, right, she, he, or it. He और she का use हम समझ चुके हैं. It का use हम किस के लिए करते हैं? Yes. Things के लिए और animals के लिए. Things. चीजे जिन में जान नहीं होती, जो बोलती नहीं है. Let's hear, क्या है ये? Yes, balloon. तो balloon के लिए हम क्या लिखेंगे? She, he, or it. Yes, it. I, T, it. Okay. ये क्या है? Yes, man है. तो man के लिए हम किस का use करते हैं? He का. So, we will write he. She, ये क्या है? Yes, bat. Bat के लिए हम क्या लिखेंगे? It, it is a bat. Okay. ये, yes, women. Women के लिए, she का use होता है. She, ये, ये girl है. Girl के लिए, yes. Sorry. Girl के लिए हम she का use करते हैं. ये क्या है? Soap. Soap के लिए हम it का use करेंगे. Okay. Now, show the page number 137. Circle the correct words in blue. Okay. आपको ये जो दो blue words दे रखे हैं. इन पे आपको, इन में से एक पे आपको circle करना है. इन sentence को read करना है और उसके according आप I, I, U पे circle बनाएंगे. ये girl है, अब ये क्या करेंगे, अपने बारे में बात कर रही है. तो ये ऐसे नहीं करेंगे, you am rush me. ये क्या बोलेगी? I am rush me. मैं rush me हूँ. Next. अब ये अपने लिए क्या बता रही है, boy है की girl? Yes. ये कह रही है, I am a girl. So, we will draw circle on I. ये क्या कहेगी? You am a girl और I am a girl. Yes. I am a girl. Next. अब ये इस boy से बात कर रही है. तो जब ये boy से बात कर रही है, तो क्या बोलेगी है? You are my brother या he are my brother. Yes. You are my brother. तुम मेरे भाई हो. Next. ये देखिए. अब ये boy है. ये अब अपने बारे में बता रहा है, ओके? You are I. क्या कहेगा ये? I am a cash ये you am a cash. Yes. I के साथ am का use होता है, you के साथ r का use होता है. और ये अपने बारे में बता रही है, तो क्या बोलेगा? I am a cash. तो हम I पे circle बनाएंगे. अब ये क्या कहेगा? I am a boy or you am a boy? Yes. I am a boy. Next. अब ये आकाश रश्मी से बात कर रहें, तो ये क्या कहेगा? She are my sister ये you are my sister? Yes. You are my sister. तुम मेरी बहन हो. Next. I am Raju. ये you am Raju, क्या होगा? ये अपने बारे में बता रही है, तो क्या कहेगा? मैं Raju हूँ. I am Raju. I के लिए मैं. You. I am a writer. ये अपने बारे में बता रहा है, मैं राइटर हूँ. तो हम किस पे circle बनाएंगे? Yes. I am a writer. अर राजू. इस लेड़ी से बात कर रहा है, ओके? तो वो क्या कहेगा? You are a teacher या he are a teacher? Yes. You are a teacher. तुम teacher हो. You means तुम. और हम किसी भी लेड़ी या गर्ल के लिए she का यूज़ करते हैं, ओके? अब ये रीना है. ये कह रही है. I am रीना. मैं रीना हूँ. तो हम आई पे circle बनाएंगे. Next. I am a teacher या you am a teacher? ये अपने बारे में क्या कहेगी? Yes. I am a teacher. तो हम आई पे circle बनाएंगे. Next. अब रीना राजू से बात कर रही है. तो वो क्या कहेगी? You are a writer या she are a writer? Yes. She तो girl के लिए होता है. वो work के लिए होता है. जब हम किसी को कहते हैं, तो तुम के लिए हम you का यूज़ करते हैं. तो ये कहेगी. You are a writer. तुम writer हो. Okay? Now our classes वाइनदा. Hare Krishna.